नमस्कार में निहा और आप देख रहे हैं फश्प्याजारखन आज मुख्य मंत्रिन नितीश कुमार इस कैंटीन के उद्गाटन में पहुंचे हुए थे दरसल ये विधान परिशत का उपभवन सभागार है जहां पर सिजलर्स कैंटीन खोली गई है इसे पहले भी मुख्य म मुख्य मंत्रिन नितीश कुमार इस कैंटीन का मुआयना करने पहुंचे हुए थे और आज विजय चौधरी के साथ मुख्य मंत्रिन नितीश कुमार ने इसका उद्गाटन किया दरसल ये विधान सभा में कैंटीन खोली गई है और यहां पर खाना बनाया जाएगा खाना दिया जाएगा विधान सभा के जितने भी जितने विधायक होंगे विधान परिशत के जितने भी MLC होंगे सभी लोग यहां पर आएंगे खाना खाएंगे और आप यहांगी सजावट भी देखिए बेहदी खुबसूरत तरीके से इसे सजाया गया है अलाकि यहां पर अभ तुरंत मुख्य मंत्रेин रिद्धीश कुमार ने इसका उधगातन किया जहाँ पर वितमंत्रे विजे चौध्रे भी मौझूद थे मुख्यमंत्रे रिद्धीश कुमार अपने तमाम नेताउं के साथ यहाँ पर आए और इसके बाद इस जो रेश्टोरेंट है इसके बाद वो सीधे यहां से चले गए विधान पैशत का जब सदन खतम हुआ तो सीधे मुख्य मंतर नितीश कुमार यहीं पर आये और उसके बाद इस रेश्टरेंट का उद्धाटन करते हुए सीधे वो आगे निकल गए है आज मौनसुन सत्र का आखरे दिन था जिसके ब बड़ा ही हंगामे भरा रहा बिजेपी ने भी कई सारे हंगामे की बिजेपी काली पट्टी लगा कर जो है सदन की कारवाई का बहिसकार करती नजर आई और तमाम नीता कल की बात को ले करके यहां पर मुद्दा उठाये थे कल जो विधान सभामार्श निकाला गया था तो संजे सिंग है उनका माशल आउट हुआ उन्हें बाहर किया गया और उसके बास सीधे मुख्यमंत्र नितीश कुमार परिसद की कारवाई खत्म होने के बाद इस रेश्टुरेंट का उद्घाटन करते पहुंचे थे और उद्घाटन जो है वो अच्छे तरीके थे खत्म कर अब देगा हम करेंगे क्या और माबाबुजी क्या बोलेंगे इसलिए मैं एक और मिठाई का डबा लाया है अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया है अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहां अपना घर भी तो नहीं है वहां इसलिए तो एक और मिठाई का डबा अलग से लाया हूँ अपने पूर्णिया में घर ले लिया है पूर्णिया के इहोम्स पैनरोमा में पूर्णिया में पैनरोमा ग्रूप लेकर आये हैं इहोम्स पैनरोमा बड़ा घर आलिशान जिंदगी और अत्यादुनिक सु अनरोमा, लग्शुरियस, लाइस्टाइल रीदिफिन.